गुट न्यूज टुडे नई उम्मीद जगाने वाला हिंदी न्यूज चैनल तो उन्होंने सरकार की नाकाम्याबियों को जनता से गिनाया कोरोना काल में हुई त्रासिदी से ले करके पलायन, मजदूरों का भटकाव और कोरोना की सिती को नियंतर करने में असफल रही BJP सरकार का आरोप लगाते हुए अकलेश शादव ने यहां पर सीधे तोर पर निशान साधा अकलेश यहां भी नहीं रुके उन्होंने ये भी कहा कि शिक्षकों की सबसे जादा नाकद्री और उनका अत्याचार सिर्फ और सिर्फ BJP की सरकार में हुआ है चाहे भो भरतियां हो, चाहे भो आरक्षण हो या फिर उनकी बहाली को लेकर के, मांदे को लेकर के, जितनी भी समय समय पर मांगे उठी, उन्हें पूरा करने में बीजेपी नाकाम्यार रही वहीं इस कारेकर्म के दौरान उन्होंने अपने समवाद में किसान अंदोलन का भी जिक्र किया वकलेश ने कहा कि यूपी के एक इलाके मुदफर नगर में किसान आज भी डटा है जहां हजारों की संख्या में किसान सरकार से सवाल कर रहे है जो कानून किसानों के हित में नहीं है सरकार उने क्यों नहीं बापिस ले रही इसके साथ ही साथ अखिलेश शादव ने बीजेपी पर संकल पत्र पूरा ना करने का भी हरोप लगाया है नौजवानों के साथ हो रहे अन्याए रोजगार की कमी और यहां तक कि उन्होंने ये भी कहा कि सरकार में सिर्फ और सिर्फ शिलन्याज का शिलन्याज और उद्घाटन का उद्घाटन करने का ही काम किया गया पूरे तल्खतेवर के साथ अखिलेश शादव ने ना सिर्फ बीजेपी पर निशान असाथा बलकि सरकार को भी आले हातों लिया मुख्यमंत्री पर आरोप लगाते हुए अखिलेश शादव ने ये भी कहा कि मुख्यमंत्री लगातार उतरफदेश के दोरे कर रहे हैं लेकिन जो परियोजनाय हैं वो समाजवादी पार्टी की ही शुरू की गए है इस चुनावी दोरे को कई हिसाब से देखा जा रहा है क्योंकि आम तोर पर ये दोरा चुनाव का नहीं था लेकिन यहां जो बाते हुई जो प्रसंग रखे गया और जो सरीके से खुले तोर पर अखिलेश शादव ने यहां जो विकास रुका है और यहां तक की सरकार का पूरा ध्यार ना तो काम में है ना रोजगार में बलकि मुद्दों से भटकाने का काम भी जेफिक करें अखिलेश शादव ये पहली बार नहीं था जब पूरवांचल में थे चुकि वो आजमगड के प्रतिनिधी हैं और लगातार पूरवांचल में पहले भी वो दोरे करके सरकार को आड़े हातों ले चुके हैं लेकिन शिक्षक दिवस के मौकिक पर शिक्षक संग के लोगों और शिक्षकों को एक करके अखिलेश ने एक तीर से दो निशाने चला किया है अखिलेश ने कहा कि अगर 2022 में समाजवादी पार्टी की सरकार बनती है तो किसानों और बुनकरों के लिए खास और पर बिजली का इंतजाम किया जाएगा जो इस सरकार में बढ़ती हुई दुगने दामों की बिजली और तमाम तरहें के सुविधाओं की मार किसान चेल रहे हैं अपने कामों का बखान करते हुए अखिलेश शादव ने ये भी याद दिलाया कि बीजेपी सिर्फ और सिफ री ब्रैंडिंग का काम करती है अब ऐसे में देखना होना कि आगे आने वाले दुनों में अखिलेश शादव कैसे तल्खतेवर के साथ और को के साथ में सीधा समबात करके योगी सरकार और बीजेपी को गेते नजर आते हैं तो यूपी तक में आज के लिए बसिकता ही देश और दुनिया की ताजा तरीम खबरों के लिए देखते रहे यूपी तक और विधान सबा चुनासर जोड़ी विशेश कवरेज को आप द